Hello everyone, welcome to Genique JE Study. तो हम लोग लास्ट क्लास में डिस्कस कर रहे थे कंसिस्टेंसी लिमिट के बारे में। कंसिस्टेंसी लिमिट में हमने देखा था श्रिंकेज लिमिट लिमिट के बारे में। उसके बाद आज हम डिस्कशन करेंगे वही कंसिस्टेंसी लिमिट, कंसिस्टेंसी इंडेक्स और आपका लिक्विडिटी इंडेक्स और टफनेस इंडेक्स, ये सब के बारे में डिटेल डिस्कस करेंगे। उससे पहले आपको क्या करना है, आपका क्लास के लिंक को आप अपने social media, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, जहां भी आप जो भी यूज करते हो, जहां भी सिविल की कम्युनिटी है, जहां भी सिविल के बच्चे हैं, जहां भी सिविल की क्लास, जहां भी सिविल का ग्रुप चल रहा है, वहां पे आप शेयर कर दीजिए। एंड जो हमारे नए बच्चे जुड़ रहे हैं, अगर आपने शेयर कर दिया तो लगे हाथ लाइक कर दीजिए। और हमारे नए बच्चे जो चैनल से जुड़ रहे हैं, हमारा लेक्चर देख रहे हैं, वो लेक्चर को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकॉन दबा ले, जिससे कि उनको proper notification time to time मिलती रहे, क्लास के अकॉर्डिंग अपडेट रहे। तो चलिए बिना टाइम गवाए एकदम हम लेक्चर को अपने स्टार्ट करते हैं बिल्कुल अच्छे से एकदम। और आप लोगों से हमें दो बात करनी है और अभी हम लेक्चर जब खत्म हो जाएगा तब हम दो बात करेंगे, आप लोग बने रहिएगा एंड तक, ओके। तो चलिए अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं क्या, कंसिस्टेंसी लिमिट। तो आप लोग भी साथ साथ हेडिंग लगाते चलिएगा, क्योंकि मुझे पता है कुछ हमारे ऐसे बच्चे हैं जो बिल्कुल बेस से नोट्स बना रहे हैं। तो consistency limit, consistency limit, okay. तो कंसिस्टेंसी लिमिट जो हमारा है वो किस तरीके से है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे बिल्कुल एकदम मस्त। और कैसे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से, ठीक है। तो बिल्कुल घबराइएगा मत, एकदम मस्त रहिए एकदम से। तो कंसिस्टेंसी लिमिट जो होती है, पहले तो इसको हम आई सी से प्रेजेंट करते हैं। किससे? आई सी। आई मतलब हमने बताया था कि लिमिट नहीं रहेगा डियर, इंडेक्स रहेगा यहाँ, ठीक है, लिमिट नहीं इंडेक्स रहेगा। तो इंडेक्स लिखिए आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है, हम इंडेक्स लिख दिए, इंडेक्स, ओके। ये आई है, ठीक, ये क्या है, ये आई है, क्या हो गया, उड़ गया सब, तो ये देखो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हम आई, ठीक। तो आई सी इक्वल टू क्या होगा यहाँ पे, तो आई सी इक्वल टू जो होगा वो क्या होगा, liquid limit minus water content, liquid limit minus water content और liquid limit minus plastic limit, liquid liquid limit minus plastic limit, ठीक है। तो ये इसको ब्रैकेट में कर लीजिए आप एकदम मस्त, liquid limit minus plastic limit, ठीक है। ये क्या होता है आपका, बताइए फटाफट, liquid limit minus plastic limit क्या होती है?
प्लास्टिक इंडेक्स होता है, क्यों बताइए? तो आईसी इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, liquid limit minus water content upon में आईपी, आईपी बताइए सटासट एकदम आप लोग, क्या है आईपी इक्वल टू, यहाँ मैंने बताया था आप लोगों से ना, आप लोग भूल जा रहे हो बिल्कुल एकदम। आईपी लिक्विड आपका क्या था, प्लास्टिक इंडेक्स इक्वल टू क्या था, liquid limit minus plastic limit, यही तो था, क्यों यही था ना, याद करिए आप लोग एक बार, ठीक है। तो यहाँ हो गया। अब यहीं से देखेंगे हम कि हमारी लिक्विडिटी इंडेक्स कैसे आती है, कौन सी इंडेक्स, लिक्विडिटी इंडेक्स। तो उसके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे कि लिक्विडिटी इंडेक्स जो है वो कैसे आ रही है। हेडिंग नेक्स्ट लगाइए आप लोग, कौन सी हेडिंग, ठीक है, लिक्विडिटी, लिक्विडिटी इंडेक्स। चलिए आइए, लिक्विडिटी इंडेक्स जो हमारा होता है वो किस तरीके से होता है, वो हमारा होता है, क्या होता है, एल एल, ठीक है, एल एल से प्रेजेंट करते हैं इसको। क्यों एल एल से प्रेजेंट करते हैं, एल एल से प्रेजेंट नहीं करते, किससे प्रेजेंट करते हैं, I L से, ठीक है, I L से। तो यहाँ हम देखते हैं अगर लिक्विड लिमिट रहती तब एल एल से हम कर देते, लेकिन इंडेक्स है तो I L equal to क्या होगा आपका, water content minus, water content minus plastic limit, plastic limit और आपका liquid limit minus plastic limit. Okay, अब I L equal to क्या होगा, यहाँ से I L equal to हम लिख सकते हैं वाटर कंटेंट माइनस क्या है आपका प्लास्टिक लिमिट और आपका I P, I P ये ऊपर नहीं जाएगा, I P, ठीक है। और यहाँ से एक फॉर्मूला और बनेगा आपका I L equal to यहाँ से one minus I C, one minus I C, इसको भी आप क्या करो ब्रैकेट में लो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम में आए हुए हैं आपके, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसको इस तरीके से आप लेते जाइए फटाफट और यहाँ पे स्टार लगाते जाइए जिससे आपको इसकी इंपॉर्टेंस पता चलती रहे, ठीक है, कि क्या है ये, ठीक है, आया हुआ है एग्जाम में तो इंपॉर्टेंस आप देखते जाइए यहाँ से इसकी। और इसी के आगे चलते हैं हम टफनेस इंडेक्स की बात करते हैं। कौन सी इंडेक्स, टफनेस इंडेक्स। एक बार आपको समझा देते हैं, लिक्विड इंडेक्स होता है तो लिक्विड लिमिट का क्या होता है, तो लिक्विड लिमिट आपका ये होता है कि ये एक बाउंड्री होती है किसके किसके बीच, तो plastic stage and liquid stage के बीच दोनों के क्या होती है, एक बाउंड्री होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम लिक्विड इंडेक्स बोलते हैं, ठीक है, या लिक्विड लिमिट बोलते हैं, ठीक, लिक्विड लिमिट। तो हम लिक्विडिटी इंडेक्स की बात कर रहे हैं तो वहाँ हमने कहा कि जो वाटर कंटेंट हम फाइंड कर रहे हैं माइनस क्या हो गया, प्लास्टिक लिमिट, ठीक है, प्लास्टिक लिमिट। अब इसको कैसे हम डिवाइड कर रहे हैं, तो प्लास्टिसिटी इंडेक्स से हम डिवाइड कर रहे हैं। जब प्लास्टिसिटी इंडेक्स क्या होती है आपकी, प्लास्टिक इंडेक्स क्या होती है आपकी, लिक्विड लिमिट, Liquid limit minus plastic limit, ठीक है, यही होता है ना। तो यहाँ से हमने ले लिया। अब हम कहते हैं टफनेस इंडेक्स, टफनेस इंडेक्स। तो टफनेस इंडेक्स बताइए आप लोग क्या होता है, फटफट बताइए तुरंत एकदम। टफनेस, टफनेस इंडेक्स क्या होता है, हम भी तो जाने टफनेस इंडेक्स क्या है आपका, ठीक है। तो क्या होता है टफनेस इंडेक्स? टफनेस इंडेक्स आपका होता है I T equal to, I T equal to, ये थोड़ा हमारा बोर्ड पीछे जा रहा है क्या, I T equal to I P upon I F, I F ये आपका क्या है, ये फ्लो इंडेक्स है आपका। और ये क्या है आपका, इसको पहले तो आप, पहले तो आप फर्स्टली क्या करना है हमको, इसको पहले डब्बे में लो, ठीक है, ऐसे इंपॉर्टेंट, ठीक। अब ये क्या होता है आपका कि जो लिक्विडिटी इंडेक्स होती है वो क्या होती है, इसकी वैल्यू जो होती है वो जीरो से तीन के बीच में होती है, जीरो से तीन के बीच में होती है। और यही इसकी वैल्यू जो वेयर में लिखी है यहाँ पे, वेयर, वेयर क्या है, आईपी इक्वल टू प्लास्टिक इंडेक्स, ठीक है, और आईएफ इक्वल टू क्या है आपका, फ्लो इंडेक्स, फ्लो इंडेक्स। अब यही आईटी की वैल्यू आपकी कितनी होगी, अगर आईटी की वैल्यू, यहाँ एक चीज पॉइंट नोट करिए, आईटी अगर किससे ग्रेटर हो जा रहा है, अगर आईटी अगर ग्रेटर है तो क्या होगा, और आईटी है, आईएफ नहीं है ये, ठीक है, यहाँ इसको पहले तो हटाइए इसको, टी को आईटी, ठीक है। अब यही आपका क्या है आईटी, यही आपका ये है, एक से तीन के बीच में क्या होता है, तो यहाँ आप बताइए क्या होता है, तो इजिली, इजिली क्रशेबल, इजिली क्रशेबल होता है, बता रहे हैं उसका मतलब क्या होता है, और ये क्ले होगा, ठीक है, ये क्ले होगा। ओके, समझ में आ रहा है कुछ? तो आईटी मतलब क्या होता है आपका, मतलब आईटी क्या होता है, टफनेस इंडेक्स। ये क्या होता है आपका, मतलब कि जो आपका लिक्विड लिमिट होता है, ये रेशियो किसका होता है, लिक्विड लिमिट और आपका फ्लो इंडेक्स, मतलब कि आपको प्लास्टिक इंडेक्स और फ्लो, फ्लो इंडेक्स के जो रेशियो होता है वो क्या होता है आपका, टफनेस इंडेक्स। जो टफनेस इंडेक्स होता है वो क्या होता है, उसकी वैल्यू कितने कितने के बीच में होती है। तो अगर टफनेस इंडेक्स मैंने यहाँ कहा तुरंत फटाक से कि अगर टफनेस इंडेक्स एक से कम है, टफनेस इंडेक्स की वैल्यू एक से कम है, एक से कम है तो क्या होगा, इजिली क्रशेबल होगा। क्रशेबल मतलब इस तरीके से इसको ऐसे करो।
सॉरी, ठीक है, इजीली क्रशेबल का मतलब होता है कि जैसे कि मैंने यहाँ लिया पार्टिकल्स, सॉइल के पार्टिकल्स लिए ऐसे चुटकियों पे ऐसे क्रश कर दिए, तो ये इजी क्रश हो जा रहा है, टूट जा रहा है बिल्कुल, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका कि इजीली क्रशेबल हो रहा है, और यहाँ वन से थ्री के बीच में जब हो रहा है तो क्या हो रहा है कि क्या हो रहा है ये कि जो IT की वैल्यू है वो वन से तो ज्यादा है लेकिन थ्री से कम है, वन से ज्यादा है थ्री से कम है, तो ये किसके लिए होगा, ये क्ले के लिए हो गया, किसके लिए, क्ले के लिए, ओके। अब यही नेक्स्ट देखते हैं कि थिक्सोट्रॉफी, ठीक है, थिक्सोट्रॉफी जो हमारा होता है वो क्या होता है, तो ये थिक्सोट्रॉफी है। थिक्सोट्रॉफी मतलब क्या होता है कि यहाँ देखिए लिखा क्या गया है, पहले पहले लिखा क्या गया है तब समझ में आएगा। इट इज अ, इसको बढ़ाना पड़ेगा क्या पेन, ठीक है, यहाँ लिखा क्या गया है यहाँ से, ठीक है, यहाँ ये ले लिया, येलो लेते हैं, फिर ये क्या है, it, it is properties by virtue of which soil regains, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा, regains its shear strength of when it is left distribution undisturbed, ठीक है, अनडिस्टर्बेड। तो आप इसका मतलब ये समझिए कि थिक्सोट्रॉपी ये होता है कि आप जैसे गए, ठीक है, ऐसे मिट्टी का कोई ढेर है, आप गए उसको ऐसे मार दिया, ठीक है, वो अन-, मतलब डिस्टर्ब हो गई सॉइल, क्या हो गई, सॉइल का ढेर जो था वो क्या हो गया, डिस्टर्ब हो गया। अब ऐसे आप किए, उसको डिस्टर्ब कर दिए, इधर उधर थोड़ा सा उसमें कर दिए, उसके बाद अपने घर को आप चले गए, ठीक है। अब आप दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन बाद आप जाके देखते हो वहां कोई उस सॉइल को मतलब अन-, मतलब डिस्टर्ब नहीं किया है, तो उसको क्या बोलेंगे, अनडिस्टर्ब, ठीक है, कि बिना डिस्टर्ब किए अगर कोई उस सॉइल को, सॉइल के ढेर को डिस्टर्ब नहीं किया है तो वो सॉइल जो क्या होती है फिर से अपने शेप में आने लगती है, फिर से अपनी स्ट्रेंथ क्या करती है, शियर स्ट्रेंथ अपनी गेन करने लगती है, ठीक है, रीगेन करने लगती है, वापस से रीगेन करने लगती है। तो क्या होता है कि ये जो प्रोसेस होता है जिसके कारण, जिसके कारण ये अपनी शियर स्ट्रेंथ को क्या करती है, रीगेन करती है, तो वो जो प्रोसेस होता है उसका नाम क्या होता है, थिक्सोट्रॉफी, ठीक है, थिक्सोट्रॉफी, ठीक, तो ये इसका नाम होता है थिक्सोट्रॉफी का, ओके। थिक्सोट्रॉपिक से अब हम आगे चलेंगे, देखेंगे थिक्सोट्रॉफी और क्या होता है आपका। तो यहाँ से हमने कहा कि कुछ सेंसिटिविटी विषय के बारे में बात करेंगे कि सेंसिटिविटी जो होती है वो क्या होती है, किस टाइप से होती है सेंसिटिविटी, ठीक है। तो हेडिंग लगाइए नहीं आप लोग, क्या लगाएंगे आप फटाफट बताइए, क्या लगाएंगे। यहां से मैंने स्टार को चूज किया और क्या बोला, sensitivity of soil, yellow colour, SENSITIVITY OF किसके लिए डियर? सॉइल। ओके, सॉइल के लिए हम बात कर रहे हैं तो सॉइल ही होगा ना, कुछ और थोड़ी होगा, सॉइल। ओके, अब यहाँ से हम कहेंगे कि सेंसिटिविटी होती क्या है, सेंसिटिविटी होती क्या है। तो सेंसिटिविटी के लिए मैंने बोला कि सेंसिटिव मतलब कि मैंने ऐसे आपको टच कर लिया, ठीक है, ऐसे आपको डिस्टर्ब कर दिया, तो ये क्या होती है सेंसिटिविटी आपकी, वही सेंसिटिविटी कि आप कितने सेंसिटिव हैं, ठीक है। तो इसको प्रेजेंट करते हैं एस टी से। एस टी इक्वल टू क्या होता है, Q U upon Q N, Q U upon Q N. तो ये क्या होता है, अनडिस्टर्बेड, अनडिस्टर्बेड, ये क्या होता है, डिस्टर्बेड, ये क्या होता है आपका, डिस्टर्बेड। ये डिस्टर्ब किया हुआ, ये आपकी जो, अ, स्ट्रेंथ है इसकी, ये डिस्टर्ब किया हुआ है, ये अनडिस्टर्ब किया हुआ है, ठीक है। और ये कहाँ होता है, ये अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ पे होता है, ठीक है, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ठीक है, ये उस पे होता है। अन क्या होता है आपका, नोट कर लीजिएगा, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। S T equal to, S T equal to, note करिए फटाफट एकदम से, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होता है। अब इसी को शॉर्ट में हम इस तरीके से लिख सकते हैं, क्यों, हम तो लिख ही देंगे फटाक से, S T equal to Q U upon Q N, Q U upon Q N, ठीक। तो ये क्या होता है, Q U upon Q N, queen से याद रख सकते हो, Q U double E N queen होता है, क्या होता है क्वीन का, Q U double E N queen होता है, तो क्यू यू और लास्ट का एन, ठीक, डबल ई को कर दो ऐसे क्रॉस, ओके, डबल ई तो इसके साथ ले लो। इस तरीके से आप लर्न रख सकते हो। एक छोटा सा ट्रिक मैंने बनाया और बता दिया आपको, ठीक है। और यही जो सेंसिटिविटी क्या है कि सेंसिटिविटी जो इंडिकेट कर रही है क्या है, इसको लिखिए यहाँ से, इट इंडिकेट, इट इंडिकेट क्या इंडिकेट कर रही है, it indicate degree, degree of disturbance, disturb, degree of disturbance, it indicate degree of disturbance और, और loss of, loss of shear strength, Loss of shear strength मतलब कि सेंसिटिविटी क्या होती है आपकी, तो सेंसिटिविटी आपकी होती है कि it indicates degree of disturbance और loss of shear strength, loss of shear strength. तो ये जो होता है आपका कि डिग्री ऑफ डिस्टर्बेंस मतलब कि आपको ऐसा डिस्टर्ब किया जा रहा है तो आपके ऐसे डिस्टर्ब करने से कितने डिग्री पे डिस्टर्ब हो रहा है वो, ठीक है, ये चीजें। और अपनी क्या कर रही है, जब डिस्टर्ब हो रही है तो क्या कर रही है, लॉस हो जा रही है क्या, शियर स्ट्रेंथ, ठीक है, शियर स्ट्रेंथ। तो ये हमने कहा कि लॉस ऑफ ये इंडिकेट करता है सेंसिटिव, सेंसिटिविटी, ठीक है। अगर यही सेंसिटिविटी को हम अगर इंक्रीज करते हैं, क्या है कि सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी को, सेंसिटिविटी को क्या करते हैं हम, इंक्रीज करते हैं। अगर सेंसिटिविटी को इंक्रीज करा हम, मतलब हायर सेंसिटिविटी, हायर सेंसिटिविटी, ठीक है, सेंसिटिविटी को कोई बात नहीं, हम इधर इसको हटा देते हैं, हायर सेंसिटिविटी या इंक्रीज सेंसिटिविटी कुछ भी हो गया हमारा। तो यहाँ हमने कहा, ठीक, यहाँ से बहुत बड़ा बड़ा हो गया, इसको इधर ले जाते हैं यहाँ, ठीक, हायर इज सेंसिटिविटी, ठीक है, हायर इज सेंसिटिविटी, और आपका क्या होगा, higher, higher is thixotropy, thixotropy. अगर सेंसिटिविटी आपकी हाई हो रही है, हायर माना जा रहा है सेंसिटिविटी, कि आप बहुत ही हाई से आप क्या कर रहे हो, सेंसिटिविटी कर रहे हो, तो आपकी थिक्सोट्रॉफी जो होगी बहुत ही हायर होगी। मतलब जितना आप सेंसिटिव हो उतनी ज्यादा, उतनी जल्दी आप क्या करोगे, अपनी शियर स्ट्रेंथ को रीगेन करोगे। ये प्लस पॉइंट है इसमें, ठीक है। और एक टेबल हमको बनाना है, यहाँ से एक टेबल क्या बनाना है, कुछ इस तरीके से बना लीजिए कि अगर आपकी सेंसिटिविटी जो होती है वो कितनी होती है, वन होती है, तो एस टी की वैल्यू अगर वन हुई, कितनी हुई, एस, टेबल नहीं बनाना हमें, यहाँ पे नोट पॉइंट में लिखिए नोट, पेन का कलर चेंज, ठीक, तब अच्छा लगेगा हमें, नोट नोट, ठीक है। हमने कहा कि जो एस टी की वैल्यू है कितनी है, वन है, तो क्या होगा, कौन सी सॉइल बनेगी, तो ये हो गया हमारा coarse grain soil, coarse grain soil. क्या हो गया डियर, कोर्स ग्रैंड सॉइल। अगर यही हमारी वैल्यू एस टी की कितनी है, एस टी, ठीक है, कितनी है ये, अब यहाँ से देखते जाइए, एस टी ग्रेटर 50, तो क्या होगा आपका नॉर्मल सेंसिटिविटी, क्या होगा आपका नॉर्मल, यहाँ है आपका नॉर्मल, नॉर्मल, नॉर्मल क्या है सेंसिटिव, नॉर्मल सेंसिटिव, और ये आप क्या है सेंसिटिव, सेंसिटिव, ये क्या है हाई, मतलब एक्स्ट्रा सेंसिटिव, एक्स्ट्रा सेंसिटिव, ठीक है। और ये क्या है आपका, ये क्या है बताइए आप लोग, क्विक सैंड और अनस्टेबल, क्विक सैंड और अनस्टेबल, अनस्टेबल, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान दीजिए, इस एग्जाम में आपके क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे पूछे जाते हैं कि अगर सेंसिटिविटी जो है it indicates degree of disturbance और क्या है लॉस ऑफ शियर स्ट्रेंथ। अगर आपकी क्या कहते हैं कि जो डिग्री ऑफ डिस्टर्बेंस, कितने डिग्री पर डिस्टर्बेंस हो रही है और उससे कितना ज्यादा आपका कितना हो रहा है, आपका क्या हो रहा है, आपका कितना ज्यादा आपका थिक्सोट्रॉपी हो रहा है या शियर स्ट्रेंथ आपके क्या कर रही है, वो उतना ही ज्यादा शियर स्ट्रेंथ होगा, ठीक है। तो हमने यहाँ कहा कि, यहाँ कहा कि higher is sensitivity higher is thixotropy, मतलब कि जितनी तगड़े से आपका क्या होगा उसको डिस्टर्ब करोगे उतनी तगड़ी से क्या होगी शियर स्ट्रेंथ आपकी गेन करेगी, ठीक है। और हमने कहा कि एस टी की वैल्यू अगर आती है क्या Q U upon Q N queen, ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी रहेगी आपके, मैंने कहा 1 है, तो ये किसके लिए, कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए। एग्जाम में न जाने कितनी बार आया है, आप नोट कर लो, ठीक है इसका। और अगर आपका 2 से 4 के बीच में है तो नॉर्मल सेंसिटिव है, अगर यही 4 से 8 के बीच में तो क्या है सेंसिटिव। ये पॉइंट आपके लिए बहुत ही ज्यादा है एकदम से, इसको अगर आप भूल गए तो सोच लो कि एग्जाम, एग्जाम में कुछ करके नहीं गए हो आप सॉइल में, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके आता ही आता है किसी न किसी, अगर आपका कोई भी पेपर हो रहा है तो किसी न किसी आपके उसमें, चाहे सुबह वाले में चाहे शाम वाले में, कि-, कहीं ना कहीं रहेगा, आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। 4 से 8 के बीच में तो सेंसिटिव सॉइल है आपकी, ठीक है। अगर यही 8 से 15 के बीच में है तो एक्स्ट्रा सेंसिटिव हो गया, 15 से ज्यादा हो गया तो क्या हो गया आपका क्विक सैंड कंडीशन में आ गया या फिर आपका अनस्टेबल कंडीशन में, ठीक है।
तो ये आप लर्न कर लीजिएगा बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल, और इसको एक टेबल बनाइएगा और अपने जहाँ पे आप स्टडी करते हो वहाँ पे आप चिपका दीजिएगा, ठीक है। चिपका दोगे तो बस देखते देखते आपको समझ आ जाएगी, बहुत ज्यादा एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। ओके, तो बहुत ज्यादा एफर्ट लगाने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। इसी के आगे हम चलते हैं एक्टिविटी नंबर को पढ़ने, ठीक है। क्या है एक्टिविटी, नेक्स्ट हेडिंग हमारा क्या है, एक्टिविटी। इसका कलर चेंज करो, छोड़ो यहीं से लेते हैं, एक्टिविटी नंबर, ठीक, एक्टिविटी नंबर। तो एक्टिविटी नंबर क्या होता है बताइए, क्या होता है, कुछ आप लोग बता सकते हैं एक्टिविटी नंबर क्या होता है? तो ये होता है आपका एसी, ठीक है। क्या होता है आपका ए सी, ए सी इक्वल टू क्या होता है, आईपी अपॉन में परसेंटेज, क्या होता है आपका IP upon percentage of clay particle, percentage of clay particle, ठीक। इसको आप नोट कर लीजिए, ये एग्जाम में आया हुआ है आपके, ठीक है, एग्जाम में आया हुआ है। अगर यही आपकी क्या है एसी की value activity number, activity number कितनी हो जाती है आपकी, अगर यही आपकी, इससे क्या फाइंड करते हैं, इससे क्या फाइंड करते हैं आप ये बताइए हमको तुरंत, इससे क्या फाइंड करते हैं तुरंत बताइए, हम देख रहे हैं। It is used, used to find, find swelling, swelling and swelling and shrinkage, shrinkage property of किसकी प्रॉपर्टी है, सॉइल की प्रॉपर्टी, ठीक है, सॉइल की प्रॉपर्टी है ये। क्या है आपका एक्टिविटी नंबर, ठीक है, एक्टिविटी नंबर। अगर यही आपका एसी जो है वो कितना है, अगर आपका 0.75 से क्या है ग्रेटर है, एसी की वैल्यू 0.75 से ग्रेटर है तो आपका क्या होगा, इनएक्टिव सॉइल, क्या होगी, inactive soil, inactive soil.
इनएक्टिव सॉइल। और यही आपकी एसी की वैल्यू कितनी है, 1.25, ये पॉइंट है बीच में, फिर से लिख दे रही हूं मैं 1.25, और आपका क्या है 0.75, 0.75। तो कौन सी सॉइल आती बनती है आपकी, ये आपकी है normally active soil, normally, normally active soil, ठीक है, नॉर्मली एक्टिव सॉइल। और आपका क्या होता है कि एसी की वैल्यू जब क्या होती है ग्रेटर हो जाती है 1.25 से, तो कौन सी सॉइल हो जाती है, एक्टिव सॉइल, ठीक है। कौन सी सॉइल आपकी, एक्टिव सॉइल, सॉइल एक्टिव है। ये वाला आपका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एसी अगर आपका ग्रेटर किससे जाता है 1.25 से, तो कौन सी सॉइल हो जाएगी आपकी, एक्टिव सॉइल। ओके, तो यहाँ से हमने क्या देखा आज की क्लास में, क्या पढ़ा आज की क्लास में हमने पूरा क्या पढ़ा, आइए देखते हैं हम क्या पढ़ा हमने। तो हम पढ़ रहे हैं कि कहाँ से, कंसिस्टेंसी लिमिट से, कंसिस्टेंसी इंडेक्स से। तो IC equal to W, W L minus water content, liquid limit minus plastic limit. Okay, अब ये आईसी इक्वल टू क्या होता है हमारा, तो जो लिक्विड लिमिट थी मतलब कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी इंडेक्स वो क्या हो गया कि हमारी लिक्विड लिमिट और liquid limit minus water content और आपका क्या हो गया प्लास्टिसिटी इंडेक्स। अब लिक्विडिटी इंडेक्स की जब बात करेंगे तो यहाँ पे हमने बात की थी वाटर कंटेंट माइनस आपका क्या था, ये आपका था plastic limit, liquid limit minus plastic limit, liquid limit minus plastic limit. यही हमने देखा दूसरे शब्दों में water content minus liquid, liquid limit upon आपका क्या था, ये प्लास्टिक इंडेक्स है। टफनेस इंडेक्स की बात किया हमने तो IT equal to IP upon IF. तो आईपी क्या है आपका, तो ये है आपका प्लास्टिक इंडेक्स और आईएफ क्या है, फ्लो इंडेक्स। ओके, और यहाँ पे हमने सब बता दिया आपको क्या है। अब इसकी वैल्यू देखिए कि अगर आईटी 1 से कम है तो क्या होगा, इजीली क्रशेबल, मतलब इजी क्रश हो जाएगा आपका, ठीक है। और अगर आपका 1 से ज्यादा है और 3 से कम है तो क्या होगा, क्ले के लिए है, ठीक। और ये SENSITIVITY OF SOIL, sensitivity of soil S T से प्रेजेंट करते हैं Q U upon Q N, queen, ठीक है। ये बताया था। ये क्या है कि unconfined compressive, unconfined compressive strength, ठीक है, उस पे क्या है आपका अनडिस्टर्बेड सॉइल, ठीक है। ये क्या है आपका क्यू यू, ठीक है। और क्यू एन की बात किया तो ये डिस्टर्बेड सॉइल है। ओके, यहाँ से हमने डिवाइड कर दिया। अब इसकी जो वैल्यू होती है, अगर आपकी सेंसिटिविटी हायर होती है तो आपका क्या होगा, थिक्सोट्रॉफी हायर होगा, ठीक है। अभी हमने डिस्कस किया इसको।
अगर एस की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, सेंसिटिविटी वन है। अगर एस की वैल्यू वन है तो आपका कोर्स ग्रेन सॉइल हो जाएगा। यही आपकी वैल्यू कितना है, मतलब दो से चार के बीच में है तो नॉर्मल सेंसिटिव हो जाएगा, चार से आठ के बीच में है तो सेंसिटिव हो जाएगा, आठ से पंद्रह के बीच में है तो क्या होगा, एक्स्ट्रा सेंसिटिव। अगर पंद्रह से ज्यादा है तो क्या हो जाएगा आपका, क्विक सैंड या फिर आपका अनस्टेबल, ठीक है, अनस्टेबल। अब एक्टिविटी नंबर की बात करेंगे तो इसे ऐसे से प्रेजेंट करते हैं और I P one percentage of clay particle, ठीक है, क्ले पार्टिकल। अब ये it is used for find, मतलब इसको किस लिए यूज किया जाता है, क्या फाइंड करने के लिए, मतलब सॉइल कितनी श्रिंक हो रही है और कितनी स्वेलिंग हो रही है। जैसे ब्लैक कॉटन सॉइल आपकी होती है बहुत ज्यादा फूलती है, ठीक है, तो कितनी स्वेलिंग हो रही है और कितनी क्या हो रही है, श्रिंकेज, मतलब चिटक रही है, ठीक है, श्रिंकेज हो रही है। ये आप ये प्रॉपर्टीज है आपकी किसकी, सॉइल की, ठीक है। अब यही एक्टिविटी नंबर आपका कितना, एक्टिविटी नंबर आपका 0.75 से कम रहेगा तो इनएक्टिव सॉइल है, एक्टिव है ही नहीं है, इनएक्टिव है। और आपका 0.75 से 0.75 से क्या है आपका ज्यादा है, लेकिन आपका 1.25 से कम है, तो क्या हो जाएगा आपका, ये आपका कौन सा है, नॉर्मली एक्टिव, मतलब चलो थोड़ा बहुत एक्टिव है, ठीक है। यही आपका जो एक्टिविटी का मतलब जो है आपका एक्टिविटी क्या है आपका, एक्टिविटी नंबर, अगर एक्टिविटी नंबर 1.25 से ग्रेटर हो जाता है, ज्यादा हो जाता है, तो क्या होगा, एक्टिव सॉइल। ओके, तो बहुत ही अच्छे से, बहुत शानदार तरीके से हम लोगों ने डिस्कस की है, बिल्कुल मस्त एकदम, ठीक है। तो यहाँ से अब आगे देखेंगे हम थोड़ा सा क्या है कि हम इंडियन स्टैंडर्ड किसके बारे में डिस्कस करेंगे कि इंडियन स्टैंडर्ड classification soil. तो इंडियन स्टैंडर्ड classification soil हम जहाँ से शुरू करेंगे, हमको क्या करना है वहां कि वहां देखेंगे कि आपकी ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो रही है, प्लास्टिसिटी कैसे हो रही है, और आपका, और आपका क्या हो रहा है कि आपकी कंप्रेसिबिलिटी कैसे हो रही है। उसको एक ग्राफ के माध्यम से हम देखेंगे बहुत अच्छे से, और इतना आप लोग रिवीजन कर लीजिएगा जितना ये पढ़ाया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोग लगाते रहिए, मैं बार-बार कह रही हूँ, हर लेक्चर में कहती हूँ, जब आप लगाओगे तब आप कंटेंट की वैल्यू समझ पाओगे, ठीक है। तो चलिए, thank you class, love you all, bye bye.